Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay चोपड़ा आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। मेरे प्यारे बच्चों, MCC का ऑल इंडिया थर्ड राउंड के लिए Seat Matrix आ चुका है, यानी कि अभी इस राउंड के लिए 23% seat अभी वैकेंट है। इसकी क्या Cutoff जाएगी इस Seat Matrix को देखते हुए इसके बारे में इस वीडियो में चर्चा करेंगे। साथ ही साथ मैं आपको बताऊंगा कौन सी कैटेगरी में कितनी सीटें वैकेंट होके आई हैं और कितनी seat क्लियर वैकेंसी है और कितनी वर्चुअल वैकेंसी है, तो इसके विषय में हम इसमें बात करेंगे। तो सबसे पहले हम देख लेते हैं कि 2024 और 23 के अंदर कितना डिफरेंस रहा है इस Seat Matrix में। तो 2024 में जो अभी क्लियर वैकेंसी है, क्लियर वैकेंसी का मतलब ये होता है कि इतने seat वैकेंट हैं, इन पर किसी भी स्टूडेंट का कोई भी admission नहीं है, ये क्लियरली वैकेंट seat है, यानी कि 2351 सीट्स थर्ड राउंड के लिए वैकेंट हैं अभी, जिन पर second राउंड में अलॉटमेंट हुआ था, इन पर स्टूडेंट ने ज्वाइन नहीं किया है। अगर 23 का देखें तो 23 में टोटल 2651 seat वैकेंट होके आई थी। 23 के कंपैरिजन में इस साल 300 सीट्स कम वैकेंट होके आई हैं, 300 सीट्स कम होके आई हैं। अब यहाँ नई seat जो ऐड हुई है वो 150 सीट्स ऐड हुई हैं। पिछले साल कोई seat ऐड नहीं हुई थी थर्ड राउंड में, तो इसलिए अगर देखा जाए तो टोटल यहाँ seat थर्ड राउंड के लिए 2501 seat हो गई है, जबकि 23 में ये 2651 सीट्स थी, यानी कि ये 150 seat कम है अब की बार पिछली बार की बजाय। तो टोटल जो 422 कॉलेज में इस बार seat है वो टोटल 10,832 सीट्स हैं अभी तक, जिसमें वैकेंट seat है वो 2501 seat है, यानी कि टोटल 23.09% seat अभी वैकेंट है थर्ड राउंड के लिए। यहाँ थर्ड राउंड के लिए इतने seat वैकेंट हैं। अगर पिछली बार देखा जाए तो 379 कॉलेजेस में टोटल जो सीट्स थी थर्ड राउंड के लिए वो 10,274 थी, उसमें वैकेंट seat होके आई थी 25.80%, जबकि अब की बार 23.9% seat ही वैकेंट हैं। अब एक बार कैटेगरी वाइज देख लेते हैं। ओपन कैटेगरी 947 सीट्स हैं, ओबीसी 600 है, ईडब्ल्यूएस 216 है, एससी 410 है, एसटी 178 है और वर्चुअल वैकेंसी यहाँ 5666 है। वर्चुअल वैकेंसी का मतलब होता है इन पर स्टूडेंट ने second राउंड तक admission ले रखा है और अपग्रेड के लिए ऑप्शन दे रखा है थर्ड राउंड के लिए। तो ये इतने सारे कैंडिडेट ने ऑप्शन दे रखा है अपडेट के लिए, अपग्रेड के लिए। अब bds की टोटल 406 seat है, डीम्ड की 621 सीट्स हैं, जबकि पिछली बार 1301 सीट्स थी डीम्ड की, bds की 398 थी। पिछले साल ओपन की 1078 थी, ओबीसी की 670 थी, ईडब्ल्यूएस की 221, एससी की 438 और एसटी की 214 सीट्स वैकेंट थी पिछली बार। तो ये कंपैरिजन मैंने आपको बता दिया है पिछली बार का और इस साल का। तो इस साल अभी 23 परसेंट सीट्स वैकेंट है, जो 23 परसेंट seat भी एक काफी बड़ा अमाउंट होता है, इसमें हम कम आंकलन नहीं कर सकते। तो अब इन सबको देखते हुए क्या Cutoff जा सकती है थर्ड राउंड की, तो ये Cutoff मैंने दो दिन तीन दिन पहले ही प्रेडिक्ट कर दी थी कि इतनी Cutoff जा सकती है, उतनी ही Cutoff जाने की पॉसिबिलिटी है, क्योंकि इतनी सीटें आने की हमें पॉसिबिलिटी बन गई थी और नई जो seat ऐड हुई थी वो 150 seat पहले ही ऐड हो गई थी। इन सबको देखते हुए हमने जो Cutoff प्रेडिक्ट की है थर्ड राउंड की, यूआर कैटेगरी की 24,000 यानी 653, स्ट्रे में जा सकती है 25,000 यूआर की 652, ओबीसी कैटेगरी में 24,100 स्कोर रह सकता है इसका 652 और ओबीसी कैटेगरी में स्ट्रे राउंड में लास्ट राउंड जो होगा 25,200 तक जा सकती है 651 Cutoff पर। अब ईडब्ल्यूएस की बात करें तो 27,500 तक जा सकती है 649 मार्क्स पर और स्ट्रे में 28,000 तक जा सकती है 648 मार्क्स पर। एससी कैटेगरी 1,37,000 तक जा सकती है 550 मार्क्स तक और स्ट्रे में 1,45,000 तक जा सकती है 554 सॉरी 544 मार्क्स पर। एसटी कैटेगरी 1,82,516 मार्क्स जा सकती है और जो एसटी कैटेगरी स्ट्रे में जा सकती है 1,95,000 यानी 507 मार्क्स जा सकती है। तो ये एक्सपेक्टेड Cutoff है थर्ड राउंड के लिए और लास्ट राउंड के लिए। तो ये एक्सपेक्टेड Cutoff मैंने आपको बता दी है और seat का भी बता दिया है कि कितनी seat वैकेंट होके आई है और पिछले साल कितनी सीटें वैकेंट होके आई हैं, आई थी। तो इन सब के बारे में बता दिया है। बाकी cut off, expected cut off ये रह सकती है। फिर भी देखते हैं कि इसमें स्ट्रे में कितनी सीटें आ सकती हैं, उसके अकॉर्डिंग और मैं आपको एनालिसिस करके बता दूंगा इसके बारे में। तो ये जानकारी थी Seat Matrix के बारे में। मिलेंगे नई अपडेट के साथ नए वीडियो में, आपसे फिर से मुलाकात होगी। तब तक मैं Harsahay चोपड़ा आपसे लेता हूं विदा। जय हिंद।